श्री कृष्ण की वृंदावन में छवि कैसी है?
पूरे विश्व में वो राजा हैं और हमारे वृंदावन में दास हैं।
कौन सी वो जगह है जो अगर वृंदावन कोई जाए तो ज़रूर जाना चाहिए उसे?
वृंदावन जाती सबसे पहले वृंदावन के धूल कण को माथे से लगाओ, दूसरा वृंदावन के वृक्षों को प्रणाम करो, तीसरा ब्रजवासियों को प्रणाम करो, चौथा श्री यमुना जी को प्रणाम करो, पांचवा श्री गोपेश्वर महादेव को प्रणाम करो।
कहते हैं कि Nidhivan में रात में कोई देख नहीं सकता।
Nidhivan और Seva Kunj उनको प्रधान रूप से कहा जाता है कि रात्रि में वहाँ के लता गुल्म पत्र आदि ये सब जो है ये सब गोपी बन जाते हैं। कृष्ण से क्या संबंध बनाए? दो संबंध, या तो गुरु मानो अर्जुन की तरह, या फिर अर्जुन का ही दूसरा सखा मानो।
महाराज जी, हमारे दूसरे पॉडकास्ट में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
पिछली बार पॉडकास्ट आपके साथ किया था, कलयुग की बातें करी थी, और आप आए और श्री कृष्ण की बात ना हो, RadhaRani की बात ना हो, ये कैसे हो सकता है?
जी। जी।
तो आज के पॉडकास्ट में हम भगवान श्री कृष्ण की कथाएं और उनको समझने की छोटी सी कोशिश करेंगे। जैसे मैं ना कई सालों से वीडियो बना रहा हूँ, तो राधे राधे बोलना मेरा वो एक है कि हर वीडियो के एंड में राधे राधे, हर वीडियो की शुरुआत में राधे राधे बोलना। और ये अपना पर्सनल अनुभव आपको बताऊं कि अब काम अपने आप बनने पड़ रहे हैं, बनने लग गए हैं। जब से राधा को मांगा है और कुछ मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ती, सब अपने आप ही आ जाता है। तो वो जीवन में वो सुकून मेरे ये राधे राधे की वजह से आया। तो ये बहुत बड़ा महामंत्र है मेरे लिए तो। और राधा का नाम ज़्यादा बड़ा है श्री कृष्ण से, ऐसी अनुभूति होती है।
हम्म।
और राधा जी जल्दी काम करवा देती हैं आपका, ऐसी भी अनुभूति होती है। तो क्या ये सच्चाई है इसमें?
अब इसमें एक चीज़ तो ये है कि सांसारिक दृष्टिकोण से काम बनाने के लिए वो नाम है, पर हमारे ब्रज में उसकी रीति अलग है।
हम्म।
वहाँ केवल उपासक और केवल प्रेम उपासी लीला चिंतन के लिए राधा नाम का आश्रय लेते हैं। कोई ऐसा नहीं कि हमारे काम बने या कुछ ऐसा, हमारे ब्रज में ऐसी भावना नहीं है। <clears throat> पर यह है कि अगर मैं बिल्कुल सांसारिक दृष्टिकोण से बोलूं तो जब आप श्री किशोरी जी का नाम बोलते हैं तो ऐसा नहीं किशोरी जी काम बनवाती हैं, फिर आपके काम ठाकुर जी करते हैं।
अच्छा।
हाँ, जैसे ही आपने कहा राधा, तो हमारे यहाँ एक श्लोक है, मुझे श्लोक स्मरण में नहीं, तो राधा बोलते समय जैसे ही आप रा बोलते हैं ना, तो वैकुंठनाथ पति योगेश्वर जगदीश्वर श्री कृष्ण की सिंहासन हिल जाता है। क्यों? उनको इतना प्रिय है, इतना प्रिय है कि वो अपने लाख करोड़ काम छोड़ करके सुनने के लिए आपके सामने आ जाते हैं। अभी मैंने कहा राधा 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 चार बार कहा, निश्चित है इस कमरे में पांच लोग बैठे हैं, लेकिन अभी ठाकुर जी एक क्षण के लिए आए होंगे और सुन करके गए होंगे कि कोई राधा बोल रहा है।
तो इसका मतलब ये, जब अब मैं सांसारिक दृष्टिकोण से बात करूं, जब आप कहते हैं कि राधा नाम का आश्रय लेने के बाद सब काम बनने लगे, कैसे? किशोरी जी थोड़ी काम करे, वो तो राजकुमारी हैं, वो तो सदा रहती हैं। पर जब कोई व्यक्ति राधा नाम आश्रित हो जाता है तो बाकी काम फिर ठाकुर जी बना मैं, चल भैया तेरे काम मैं करूँगा, तू या गातो रहे, तू या को बोलता रहे, मुँह को सुनाता रहे, तेरे काम सब मैं कर दूँगा।
श्री कृष्ण की वृंदावन में छवि कैसी है?
वृंदावन अब मैं सुना दूं बता दूं तो आप बस इसमें कोई संशय मत करना भाई संसार के लोग।
हाँ, बता दीजिए आप। अब कोई संशय नहीं।
हमारे माई श्यामा जू को राज, हमारे पूरे विश्व में वो राजा हैं, वो हमारे वृंदावन में दास हैं। कौन के? श्री जी के। जाके अधीन सदा ही सांवरो, या ब्रज को सिरताज। सांवरो जिसके सदा अधीन है, अधीन मतलब ऐसे खड़े रहते हैं ठाकुर जी किशोरी जी के सामने। तो हमारे वृंदावन में अगर आपको ठाकुर जी की छवि कैसी, तो श्री लाडली जी के दास की छवि है हमारे ठाकुर जी की। वो सदा, वैसे तो देखो एक दूसरे के सदा प्रेमी हैं, एक दूसरे के भाव को वर्धन करें, एक दूसरे के आनंद प्रेम में उत्साह करें, पर हमारे प्रेम का एक स्वरूप है कि अपने प्रेमी के आगे झुक जाना, अपने प्रेमी के आगे नतमस्तक हो जाना, वो स्वरूप योगेश्वर कृष्ण का वृंदावन में।
आजकल वृंदावन में भीड़ बहुत हो रही है।
खूब हो रही है, प्रदर्शन की, दर्शन की नहीं है।
प्रदर्शन मतलब?
प्रदर्शन मतलब अब क्या हो गया है कि लोग बाग अभी तक अपना मैं क्या खा रहा हूँ ये दिखा रहे थे, मैं क्या पहनना हूँ ये दिखा रहे थे, मैं क्या पी रहा हूँ ये दिखा रहे थे, पर अब मैं क्या सोच रहा हूँ, मेरे दिमाग में क्या चल रहा है, देखो मैं मंदिर गया, मैंने राधा यहाँ लिखवा लिया, मैंने जाकर के इस्कॉन में नाचा, मैं गया प्रेम मंदिर में जाके मैंने ये किया। अब वास्तविक में तो वो भक्त नहीं है, पर रील्स में वायरल होने के लिए एक वायरल म्यूजिक पर नाचेंगे गोपियों की तरह, दिखाएंगे कि हम वैष्णव भक्त हैं। तो ये प्रदर्शन ये नहीं होना चाहिए, वास्तविक हृदय में आना चाहिए।
कहीं ना कहीं ये अच्छी बात भी तो है कि किसी बहाने से तो राधा नाम बोलना है।
हाँ, वो बात तो फिर तस्मात् केनाप्युपायेन मनः कृष्णे निवेशयेत्। नारद जी कहते हैं भागवत में, किसी भी उपाय से सही मन लगना चाहिए ठाकुर जी में, परंतु जरूरी थोड़ी ऐसे ही सीधे सीधे ठीक है, एक बार एक बहाने से लग गए तो अब उस बहाने को वास्तविकता भी तो बनाओ, धीरे धीरे वो वास्तविक भी होना चाहिए। तो ये बात।
ऐसा कहते हैं कि जैसे वृंदावन ना हर कोई नहीं जा सकता, जिसको ठाकुर जी बुलाएंगे वही आ पाएगा,
हम्म हाँ, ठाकुर जी नहीं, श्री जी।
श्री जी बुलाएंगे।
<laughs> जिसको श्री जी चाहेंगी वो वृंदावन पधारेगा। आप अपनी चाह से, अपनी इच्छा से, अपनी कामना से आप वृंदावन नहीं जा सकते। आप अगर वृंदावन की तरफ गाड़ी मोड़ गए हो तो समझना ठाकुर जी याद कर रहे थे।
जैसे ही वृंदावन में गाड़ी प्रवेश कर जाए तब कहना नहीं श्री जी याद कर रही थी। वृंदावन यहाँ बैठ के नोएडा में, दिल्ली में, मुंबई में कहीं पर बैठ के वृंदावन की याद आ जाए तो समझना ठाकुर जी ने आपका स्मरण किया। लेकिन आप फ्लाइट में बैठ गए तो भी समझना ठाकुर जी स्मरण, गाड़ी पकड़ करके नोएडा से दिल्ली की ओर जाने तो भी ठाकुर, लेकिन वृंदावन में जैसे ही प्रवेश करो, वृंदावन में जब पहुंच जाओ, प्रेजेंट हो जाए, तब कहना नहीं ठाकुर जी नहीं, ठाकुर जी करते तब तक तो वृंदावन से बाहर ही रहते, वृंदावन के भीतर आ गए इसका मतलब श्री जी ने याद किया था, श्री जी स्मरण कर रहे थे।
कौन सी वो जगह है जो अगर वृंदावन कोई जाए तो ज़रूर जाना चाहिए उसे?
वृंदावन में एक कोई स्थान ऐसा नहीं है कि जिसको हम स्पेसिफिक कहें कि वो ही श्रेष्ठ है। वृंदावन के कण को मरम न जाने कोई, वृंदावन के वृक्ष को मरम न जाने, वृंदावन का कण कण, वृक्ष वृक्ष, हर स्थान, आप बस सीमा जो वृंदावन का जो परकोटा है उससे भीतर पहुंच जाओ, उसके बाद फिर चाहे कहीं पड़े रहो,
कोई मंदिर जो बताना चाहें आपकी, इन मंदिरों में ज़रूर जाना।
जितने हो सके ज़्यादा से ज़्यादा जाओ। कोई एक अभी क्या हो गया है कि मैं हाथ जोड़ के निवेदन करूं, वैष्णव जन केवल बिहारी जी तक ही सीमित रहते हैं। बिहारी जी को हम लोग ब्रजवासी जन ऐसा कहते हैं कि भाई वृंदावन बचो रे, या हमारे बिहारी जी बाहर खड़े हो गए, बोले मेरे पास ही आओ, यहीं से लौट जाओ, ताकि वृंदावन सुरक्षित रहे भीतर। पर मैं चाहूँगा कि वैष्णव यदि आप भाव से बन गए हो तो वृंदावन के भीतर प्रवेश करो। बिहारी जी, राधा वल्लभ जी, राधा रमण, मुख्य रूप से हमारे वृंदावन में राधा रमण, राधा वल्लभ और श्री बिहारी जी विराजमान है। बाकी मंदिरों का तो शहर है, पाँच हजार से ज़्यादा मंदिर हैं। गोपीनाथ जी को कई ठाकुर हैं, वो मुगल काल में बाहर प्रस्थान कर गए तो राजस्थान में विराजते हैं। बाकी वृंदावन जाओ तो मैं तो ऐसा कहता हूँ कि वृंदावन जाते सबसे पहले वृंदावन के धूल कण को माथे से लगाओ, दूसरा वृंदावन के वृक्षों को प्रणाम करो, तीसरा ब्रजवासियों को प्रणाम करो, चौथा श्री यमुना जी को प्रणाम करो, पांचवा श्री गोपेश्वर महादेव को प्रणाम करो, उसके बाद कहीं भी जाओ। ये पांच पहले, जैसे स्कूल में शूज़ होने चाहिए, टाई होने चाहिए, नेल्स कटे होने चाहिए, ड्रेसअप होने चाहिए, तब आप क्लास में एंट्री करोगे ना। ऐसे ही वृंदावन के भी ये यूनिफॉर्म है। पहले रज को माथे से लगाओ, ब्रजवासियों को प्रणाम करो, वृक्षों को प्रणाम करो, यमुना जी को वंदन करो, गोपेश्वर महादेव को वंदन करो। ये पांच लोग हैं, इनको पहले वंदन कर लो, फिर आप बिहारी जी जाओ, राधा वल्लभ जी जाओ, राधा रमण जी जाओ, राधा दामोदर जाओ, कहीं भी जहां आपका मन करे जाओ।
Nidhivan की कोई कथा सुनाइए, Nidhivan क्या है?
श्री Nidhivan जो है, यहाँ पर स्वामी श्री हरिदास जी महाराज विराजते थे और हरिदास जी वहाँ पर अपनी साधना करते थे। हरिदास जी कौन हैं? जिन्होंने श्री बिहारी जी को प्रकट किया। तो स्वामी श्री हरिदास जी महाराज वहाँ पर रह कर के खूब साधना करते थे और गायन के वे अधिष्ठाता थे एक प्रकार से। उन्हीं के शिष्य थे तानसेन।
जो राग मल्हार गाते तो वर्षा होती, राग दीपक गाते तो दीप जल जाते थे। तो वो उनके शिष्य थे, सोचो गुरु जी क्या होंगे। जिन तानसेन का नाम अकबर आदि राजा भी सुनकर के अपने सौ काम छोड़ते थे, उसको सुनना है। सोचो उस तानसेन के गुरु जी थे स्वामी श्री हरिदास जी, वो वहां विराजते थे। स्वामी जी महाराज वहीं रहते थे, उनके कुछ शिष्यगण भी रहते थे। स्वामी जी गायन करते थे और एक कुंज, वृक्षों की एक कुंज थी, उस कुंज को प्रणाम करते थे। सबने पूछा कि आप इस कुंज को प्रणाम क्यों करते हो, क्या है इस कुंज में? तब एक दिन उन्होंने अपने एक शिष्य को कहा कि आप जाइए, जाकर के उस कुंज में प्रणाम करिए और वहां से कुछ प्रसाद लेकर के आना, वहां कोई विराज रहे हैं। तो जब उनके शिष्य वहां गए, उन्होंने जाकर के प्रणाम किया, नेत्र उठा करके देखा तो युगल श्यामा श्याम दोनों विराज रहे थे। दोनों का दर्शन करके बोले, गुरु ने दृष्टि दी तो दिख गए, नहीं तो लगता था खाली कुंज है। दोनों का दर्शन करके कहा कि गुरुदेव ने कहा कुछ प्रसाद लेकर के आना, कुछ प्रसाद दीजिए। तब श्यामा और श्याम दोनों एकाकार रूप हो गए और वहीं बिहारी जी प्रकट हो गए। तब बिहारी जी को ललिता और विशाखा श्री RadhaRani की सखियों ने उन शिष्य को प्रदान किया। तब श्री हरिदास जी के वे शिष्य अंदर से बिहारी जी को लेकर के आए और ला करके श्री हरिदास जी को प्रदान किया। हरिदास जी भाव विह्वल, नेत्रों से आंसू, श्यामा श्याम का एकाकार रूप श्री बिहारी जी प्रकट हुए। तब से बिहारी जी Nidhivan में विराजते थे। फिर बाद में वो सेवा गृहस्थों के उसमें आ गई, क्योंकि संत महापुरुष तो अपने भजन में इतने तल्लीन हो जाते, कई बार भोग लगाना ही भूल गए, कई बार ठाकुर जी शयन कराना भूल गए, तो फिर गृहस्थाश्रमियों के पास से सेवा आई। तब Nidhivan से ठाकुर जी आकर के मंदिर में विराजमान हो गए। एक सेठ जी ने ये मंदिर बनवा करके ठाकुर जी को यहाँ विराजमान किया।
वो कुंज बिहारी वाला मंदिर।
हाँ, बिहारी जी प्रकट हुए Nidhivan में।
कहते हैं कि Nidhivan में रात में कोई देख नहीं सकता, जा नहीं सकता।
हाँ, ऐसा वहाँ का भाव है वृंदावन का। केवल Nidhivan नहीं है, Nidhivan और Seva Kunj इनको प्रधान रूप से कहा जाता है कि रात्रि में वहाँ के लता गुल्म पत्र आदि ये सब जो है, ये सब गोपी बन जाते हैं और ठाकुर जी नित्य रास विहार करते हैं वृंदावन में, तो वहीं करते हैं।
हम्म हम्म।
तो इसलिए यदि कोई व्यक्ति रात्रि में वहाँ जाकर के देखने का प्रयास करे, अब साधना है नहीं, भजन इतना है नहीं, शुद्ध इतने है नहीं, अब तुम देखने जाओगे तो देख ही नहीं पाओगे। हमारे पास में सूर्य को देखने की शक्ति नहीं, तभी तो हम नहीं देख पाते। अगर हम प्रयास करेंगे तो नेत्र खराब हो जाएंगे। ठीक वैसे ही साधना, भक्ति, साधन ये सब नहीं है। आप ठाकुर जी की उस लीला का देख दर्शन करने जाओगे तो आप संसार को बताने लायक रह पाओगे? या तो मृत्यु हो जाएगी या गूंगे हो जाओगे, बहरे। ऐसा कोई भी पहले कभी हुआ था कि ऐसा हुआ है? तो लोग बाग इसलिए उस स्थान को मानते हैं कि रात्रि में ठाकुर जी आते हैं। मेरा ऐसा मानना है, सबकी अपनी प्राइवेसी होती है।
उसमें कोई नहीं जाता। ठाकुर जी के प्राइवेट स्थान है, वहाँ पर ठाकुर जी अपनी लीला कर रहे हैं, क्यों जाके देखना कि क्या कर रहे हैं। हाँ, हमको विश्वास है ठाकुर जी कर रहे हैं आनंद, वो क्यों उसके भीतर प्रवेश करना है। तो फिर ये बात तो निश्चित है कि ठाकुर जी दिख गए तो फिर संसार के तो रह नहीं पाओगे, ना किसी को बताने लायक रहोगे, ना किसी के होने लायक रहोगे। इसलिए भैया संसार में बने रहो, ठाकुर जी को अपनी लीला में करने दो।
वृंदावन, वृंदावन में मथुरा में है ये।
वृंदावन।
वृंदावन में जो ठाकुर जी हैं, उनकी जो ठाकुर जी स्वयं विराजमान है वहाँ पे, उनको बार बार ढक दिया जाता है पर्दों से, ऐसा क्यों करते हैं?
अब वो ऐसा प्राचीन कथाएं बताई जाती हैं कि श्री ठाकुर जी जो थे वे इतने इतने आनंदित हैं कि कोई आकर के हमारे वृंदावन में सब लोग कहते हैं जय जय श्री राधे, सब लोग आकर के भुजा उठा के जय जय श्री राधे बोलते हैं। तो राधा बोलने वाले से इतना प्रेम करते हैं ठाकुर जी, ठाकुर जी का मन करता है यही के संग चलो जाऊं मैं, यही के पास ही रहूं, ये मुझको अपने संग ही ले जाए। तो एक आध बार ऐसा हुआ कि ठाकुर जी कहीं प्रस्थान कर गए, पुजारियों ने सोचा भैया लाला बड़ो चंचल है, नहीं कहीं भग जाए सबन के संग। तो बार बार पर्दा करते रहते हैं कि ज़्यादा लोगों से नेत्र ना मिले ठाकुर जी के, ज़्यादा कोई ठाकुर जी को नैन भर के ना देख पाए, इसलिए बीच बीच में पर्दा करते रहते हैं। हमारे यहाँ वृंदावन में लाड़ की सेवा है, लाड़ प्यार की। तो वहाँ ये है कि ठाकुर जी को नज़र ना लगे। अब मैं अनवरत आपको देखता रहूँ अपलक नेत्रों से, तो निश्चित है कि या तो हमारी अच्छी नज़र लगती है या बुरी नज़र लगती है सबको, और ये नज़र होती है। हम तो मानते हैं भाई, भारत में रहने वाले मानते हैं नज़र तो लगती है, हैं? वर्ल्ड कप में भारत सारे मैच जीत गई, फाइनल हार गई, नज़र लग गई भारत को। तो नज़र तो लगती है, सबको लगती है। ऐसे हमारे ठाकुर जी को भी लग जाती है, इसलिए बार बार पर्दा करते रहते हैं कि भाई अनवरत कोई देख करके ठाकुर जी को नज़र ना लगा दे।
प्रोटेक्शन करते हैं ठाकुर जी का।
हाँ, प्रोटेक्शन है हमारे यहाँ। वही तो बात है कि हमारे यहाँ लाल जी भगवान ना मान के हमारो लाला है ना एक सौ सौ, ऐसा भाव रखते हैं, तो नजर ना लगे इस।
इस, इसी भाव से शायद लड्डू गोपाल जी की भी पूजा होती है।
हाँ, लड्डू गोपाल जी की आ, क्या है, ठाकुर जी के इतने सारे रूप हैं, गोवर्धन नाथ हैं, त्रिभंग लली हैं, लड्डू गोपाल हैं। लड्डू गोपाल भाव में क्या है कि आप कैसे भी उनको एक बालक के रूप में देख सकते हो। तो सूरदास जी का पद है, शोभित कर नवनीत लिए, अपने हाथ में ठाकुर जी नवनीत मतलब मक्खन लिए हैं, घुटरों न चलत। अच्छा, एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, एक हाथ में मक्खन, दूसरा हाथ नीचे पृथ्वी पे, और दोनों घुटने भी नीचे जमीन पे। आदमी चल के दिखाए ऐसे चल सकता है? कैसे चलेगा? आप खुद करके देखना है एकांत में, एक हाथ ऊपर उठा के, एक हाथ और दो घुटने से आप जब चलोगे तो आप गिरोगे बार बार।
हाँ, सही बात।
ये हाथ का सपोर्ट नहीं है तो थ्री व्हीलर बन जाओगे ना।
हाँ हाँ।
तो ये मैं लड्डू गोपाल कहता हूँ, ये थ्री व्हीलर ठाकुर जी हैं। तो कैसे चलते होंगे? बोले लड्डू हाथ में ऐसे उठा करके, मक्खन हाथ में उठा करके जब चलते होंगे तो बार बार गिरते हैं। तो सूरदास जी कहते हैं, शोभित कर नवनीत लिए घुटरुन चलत रेणु तन मंडित। जो ब्रज की रज है वो ठाकुर जी के आधे अंग में लग जाती बार बार गिरने की वजह से।
तो ठाकुर जी कहते हैं अब मुँह माखन खानो है, लेकिन मैं तो इतना गिर रहा हूँ, मेरे पूरे अंग में मिट्टी लग गई है, रज लग गई है। तो ठाकुर जी जैसे तैसे घिसट घिसट के यशोदा मैया के पास जामे और मैया से जाके इशारा करें, मैया मुँह को साफ सुथरा बनाए दे ताकि मैं या माखन को पाए सकूं। वही समय क्या देखते हैं, अब थोड़ी ब्रजभाषा आ रही है, आप समझ लेना।
कोई बात नहीं।
तो यशोदा मैया अपना श्रृंगार कर रही है। ठाकुर जी जब पहुंचे यशोदा मैया के पास तो यशोदा मैया अपना श्रृंगार कर रही है और पत्रावली का श्रृंगार। आज भी जब ब्याह होता है, दुल्हन आदि ये सब करते हैं, तो एक लाल टीका, फिर सफ़ेद टीका, लाल टीका, ऐसे पूरा घुमाते हुए गाल के ऊपर ऐसा यशोदा मैया अपना श्रृंगार करती है। तो ठाकुर जी देखते हैं बड़ा प्यारो श्रृंगार है मैया को, मैं हूँ करूँगा। सो ठाकुर जी फिर गुडमन गुडमन चले गए गौशाला। तो सफ़ेद टीका तो बना रहे हैं मक्खन का, एक मक्खन की बिंदी लगाते हैं और फिर लाल टीका की जगह एक गोबर उठा के लगा लेते हैं, फिर मक्खन लगाते हैं, फिर गोबर। तो सूरदास जी कहते हैं गोरोचन तिलक किए। इतना सुंदर वर्णन है ठाकुर जी के उस बाल रूप का कि ठाकुर जी गोबर का टीका लगा रहे हैं अपने मुंह पे। तो इसलिए सहज सेवा बन सके, किसी को ज़्यादा नियम कानून ना पढ़ाए जाएं, एक बालक है उसको सहज भाव से प्रेम कर सकें, इसलिए लड्डू गोपाल की सेवा होती है।
मुझे लगता है श्री कृष्ण जी का ही एक ऐसा अवतार है कि आ, कोई अपना बच्चा मान रहा है उन्हें, कोई भाई मान रहा है।
तोहे मोहे नाते अनेक मानिए जो भावे। आप चाहे उनको गुरु मानो, चाहे आप उनको शिष्य मानो, चाहे आप उनको भाई मानो, चाहे आप उनको सखा मानो, जो आपको मानना है वो आप उनसे मानो।
आप क्या मानते हैं, गुरु मानते हैं, सखा?
हम तो सखा माने भैया, हमारा लाला सखा है, हमारा मित्र है। जीवन में अगर मुझसे आप कहें कि कृष्ण से क्या संबंध बनाए, दो संबंध है, या तो गुरु मानो अर्जुन की तरह, या फिर अर्जुन का ही दूसरा सखा मानो। मुझे ऐसा लगता है कि व्यक्ति को जीवन में संभालना और बिगाड़ना ये दो ही लोग करते हैं। या तो उसके मित्र अच्छे ना हो तो बिगड़ेगा, मित्र अच्छे हो तो संभल जाएगा, गुरु अच्छा ना हो तो बिगड़ जाएगा, गुरु अच्छा हो तो संभल जाएगा। दोनों स्थानों पर कृष्ण को बैठाओ।
आप अ, सात साल हो गए आपको कथा करते हुए, और जब कोई इंसान ऐसे किसी काम में रम जाता है तो उस इंसान उसको अलग अलग अनुभूतियाँ होती हैं। आपको कभी श्री कृष्ण की अनुभूति हुई पर्सनल लाइफ में?
अनुभूति अनुभव मेरे हिसाब से तो व्याख्यान और प्रदर्शन का विषय नहीं है।
हम्म।
जैसे रत्नों को गुप्त रखा जाता है ताकि चोरी ना हो, ऐसी अनुभूतियां भी गुप्त होनी चाहिए। पर किसी का विश्वास यदि सुदृढ़ हो रहा हो तो अपना अनुभव बताना भी चाहिए। तो ऐसे अनेक अनुभव होते हैं ठाकुर जी के साथ में।
कोई एक
अब अनुभवों की तो बात यह है कि जैसे हमारे मेरी सेवा में ठाकुर जी हैं छोटे से गिरधर लाल, तो उनका नियम है कि सवेरे मंगला होगी जब उठेंगे ठाकुर जी तब उनकी जल झारी, मतलब ऐसा कहें वाटर बोतल, जलझारी का पानी बदला जाता है, ठाकुर जी पूरे दिन पियेंगे।
हम्म।
फिर मध्य में राजभोग जब होता है जिसको हम लंच कहते हैं, तब ठाकुर जी की जलझारी बदली जाती है। रात्रि में ठाकुर जी जब शयन करने जाते हैं तब एक नई जलझारी रखी जाती है।
तो एक बार कहीं बहुत हबड़ दबड़ इतने ट्रेवलिंग में रहते हैं, तो रात्रि का ठाकुर जी का जल झारी का जल बदलना मैं भूल गया, दोपहर का ही रखा था। अब सामान्य दृष्टि से तो उसमें जल भरा हुआ है, लेकिन भाव दृष्टि से ठाकुर जी पी चुके हैं, खाली है वो, ठाकुर जी को प्यास लगी पी गए। अब रात्रि में ठाकुर जी सोएंगे तो जल एक होना चाहिए। मैं जल्दीबाजी में भूल गया, मैंने वो जल नहीं बदला। मैं सोने के लिए अपने कक्ष में गया। एक घंटे बाद मेरी आंख खुली, मुझे प्यास लगी, मैं पानी पिया, फिर सो गया। पंद्रह मिनट फिर आंख खुले, गला पूरा सूख जाए। मतलब आप जल पीते हो तो थोड़ी देर तो गले में तरावट रहती है ना, लेकिन वो बिल्कुल ऐसा था कि जैसे मैं पाँच छः घंटे बोल लिया हूँ और मेरे गले में एक बूंद भी सलाइवा नहीं है। कम से कम नहीं तो बीस बार मैंने पानी पिया और मेरी प्यास ना बुझे। और उसका ये परिणाम कि अब मैं बार बार वॉशरूम जाऊं, मतलब प्यास भी लगे और वॉशरूम जाऊं, बार बार लघुशंका जाऊं। सवेरे मैंने किया यार पूरी रात क्या रहा है, पानी पानी पीता रहा हूँ, बार बार वॉशरूम गया हूँ। मैंने कहा छोड़ो, अब स्नान ध्यान करके जैसे ही मैं ठाकुर जी की सेवा में गया तभी मुझे याद आया, मैंने अरे रात्रि तो जल मैंने बदला नहीं। तब मुझे याद आया, मैं लाल जी कह रहे हैं सारे रात भर मैं भूखो प्यासो बैठा रहा हूँ, पूरी प्यास लगी है मुँह को, और तू अपने पास जल लग के बैठ गए हैं, तो को प्यास लगेगी, तो को ये कराऊंगा मैं आनंद। रात भर ठाकुर जी को प्यास लगी तो वही प्यास मुझको अनुभव हो रही थी। तो ये ऐसी अनुभूति वहां पर अनुभव हुई। बाकी और भी कई अनुभूतियां हैं। एक बार कहीं कथा चल रही थी तो मैं क्या कंटिन्यूसली तीन महीने से बाहर कथाओं में था, ठाकुर जी भी संग थे। तो मुझे एक दो दिन से थोड़ी याद आ रही थी, अब घर चलें, बहुत दिन हो गए, तीन महीने हो गए, घर कब जाएंगे। तो मुझे तब तो लगा कि मुझे आ रही है, पर वास्तव में पता चला वो ठाकुर जी को याद आ रही थी घर की। और उस दिन ऐसा अनुभव हुआ कि रात्रि मैं तो सो गया, लेकिन जिनके घर पर मैं रुका था वो लोग सुबह जब मिलने आए तो बोले महाराज जी रात में कोई रो रहा था ऊपर। मैंने कहा कौन रो रहा था? बोले ऐसा था बालक जैसी आवाज। मैंने मेरे परिकर में तो कोई बालक है नहीं। और बोले महाराज जी वो रो भी ब्रज भाषा में ही रहा था कि मुझे घर जानो है, मुझको घर की बड़ी याद आ रही है, अरे मुझको घर ले चलो, मुझको मैया की याद आ रही है। मैंने कहा कौन रो रहा था भाई ऐसे रात में? सबसे पूछा, सब बोले हम तो सो रहे थे। मैंने कहा तो ये संभव तो नहीं, ब्रजभाषा और कौन बोलेगा? अकेले कमरे में बैठा बैठा मैं सोच रहा था, मैंने कि यार ऐसा कैसे होगा, मैंने हो सकता है स्वप्न आया हो। लेकिन तभी अचानक दृष्टि पड़ी लाल जी पे, हमारे ठाकुर जी पे। मैंने कहा अच्छा जे रो रहे, जे रात भर तड़प रहे कि मुझको ब्रज लेके चलो, उन घर की याद आ रही। तो ऐसे कई अनुभूतियां लाल जी की होती हैं कि वे संग विराज रहे हैं और संग लीला कर रहे हैं।
कभी ऐसे दिखे हैं श्री कृष्ण आपको स्वप्न में?
स्वप्न में अनुभव, देखो एक बात मैं कहूँ, मेरी अभिलाषा नहीं कि वो मुझे दिखें, मेरी अभिलाषा है कि आप केवल अनुभूति कराते रहो।
हम्म।
अनुभव कराओ। मेरे मेरे ठाकुर जी जो मैं सोचता हूँ यही श्री कृष्ण है और ऐसे ही हैं वो। वो कथाएं गा गा करके अनुभव भी होता है। जब मैं उनको गोद में लेता हूँ तो लगता ही नहीं मूर्ति है, ऐसा लगता है लाल जी आए मेरी गोद में आके बैठे। तो निश्चित मैं, मेरा विश्वास है कि यही श्री कृष्ण है। और मेरी अभिलाषा भी यही कि नेत्र जो है ना, ये सांसारिक वस्तु है। एक चीज़ का अति दर्शन होने के बाद उससे फिर इच्छा पूर्ति हो जाती है। मैं वो नहीं चाहता। सदा तड़पते रहें नेत्र, सदा ऐसे व्याकुल रहें कि आप दिखो दिखो दिखो, पर आप दिखना मत, ताकि व्याकुलता बनी रहे।
तो जैसे आप जहाँ भी जाते हैं तो अपने लाल जी को लेके जाते हैं।
हाँ, हमारे लाल जी बहुत सुंदर हैं, छोटे से गिरधर लाल हैं, एक भुजा ऊपर दूसरी भुजा कमर पे, ऐसा उनका स्वरूप है। श्रीनाथ जी के भेष में है। तो संगी रहे।
तो ऐसा सबको करना चाहिए क्या कि अपने ईश्वर को लेके जाना?
अगर आप अपने देखो, आपने कहा ईश्वर को संग, अगर आप उनको भगवान मानते हो तो, तो मंदिर में ही बैठा हो, लेकिन आप उनको अपना सखा मानते हो, अपना संगी साथी मानते हो, तो संग लेके चलो सब जगह।
हम्म।
लेकिन इस पे अब थोड़ा प्रकाश डालूं कि कई जगह लोग बाग ऐसे ही ले जाते हैं ठाकुर जी को, उनके अनुकूल व्यवस्था नहीं होती, वहां भी ले जाते हैं। नहीं भाई, मित्र संग आया तो उसके अनुकूल व्यवस्था भी तो होनी चाहिए। तो हमारे साथ तो ये एक प्लस पॉइंट होता है कि हमें कथा वक्ता हैं तो हमारे हमारा पहले ही बोल दिया जाता है कि व्यास जी आएंगे, उनके संग उनके लाल जी भी आएंगे, उनके अकॉर्डिंग व्यवस्था होनी चाहिए। तो व्यवस्था अनुकूल हो तो ही संग लेके चलना चाहिए, नहीं तो घर में ही कुछ ऐसी व्यवस्था हो कि सब उनकी सेवा हो सके।
एक मैंने बहुत कॉमन चीज़ देखी, जब आप किसी किन्हीं की आराधना करते हैं या किसी भक्ति भाव आता है आपके मन में, तो आप उनसे बातें करने लग जाते हैं।
हम्म।
और मैंने बहुत लोगों के मुंह से सुना है, स्त्रियों के मुंह से, कि वो मेरे बच्चे जैसे हैं या मेरे भाई जैसे हैं। तो कुछ भी दुख होता है, कष्ट होता है, तो हम उनसे बता देते हैं और जवाब भी आ जाता है मन में ही, आंसर भी आ जाता है। आपके साथ ऐसा होता है?
हाँ, मेरे साथ में क्या होता है कि मैं लाल जी से तो चर्चा करता है, मतलब ऐसे कुछ बोलते रहते हैं, बाकी मैं एक नई चीज़ करता हूँ कि मैं चार पर्चियाँ बना लेता हूँ। जैसे मुझे कुछ करना है तो लोग करूँ एक पर्ची, एक पर्ची नहीं करूँ, एक पर्ची जैसी तेरी इच्छा, मतलब ठाकुर जी कह रहे हैं जो जो तेरे को बढ़िया लगे, और एक पर्ची खाली, और ठाकुर जी कह रहे हैं कि अभी सोचने दो। <laughs> तो मैं चार पर्ची उछाल देता हूँ। हमारे ठाकुर जी इतने चतुर हैं, वो हर बार खाली वाली पर्ची आती है, सोचने दो। <laughs> कुछ मतलब ये तो मैं अनुभव कर चुका हूँ कि वो बहुत खेलते हैं। अर्जुन के साथ में गीता में क्या कर रहे हैं भगवान वहाँ महाभारत युद्ध में, जब सबका केंद्र बिंदु अर्जुन था, सब यही चाहते हैं अर्जुन को मारो, और सब जब प्रत्यंचा पर बाण चढ़ा चढ़ा के अर्जुन को केंद्र में लेते।
हाँ।
तो अचानक अर्जुन के घोड़े प्यासे रुक गए एक जगह पर। भगवान ने खूब चाबुक मारा लेकिन आगे ही नहीं बढ़े। अर्जुन बोला क्या होगा भगवान? बोले तुम्हारे घोड़े प्यासे हैं। अर्जुन बोले अब क्या होगा? बोले तुम बीच युद्ध मैदान में खड़े हो, चारों तरफ से कौरवों ने घेर रखा है, भगवान मुझे बचाओ। तब भगवान मंद मंद मुस्काते हैं। ये तो परीक्षा वो करते ही हैं। बोले अच्छा क्या करें आप? बोले आप बताओ, करिष्ये वचनम तव, आप जो कहोगे मैं करूंगा। भगवान बोले केवल बोल रहे हो कि करोगे? बोले नहीं मैं करूंगा भगवान। बोले अच्छा, धनुष बाण नीचे रखो, रथ से नीचे उतरो, नीचे उतर करके पृथ्वी में धनुष से गड्ढे करके जल निकालो, घोड़ों को पिलाओ, दोबारा बैठ जाओ। अर्जुन बोला ये क्या कह रहे हो आप, ये सब लोग मुझे भून देंगे, सब लोग मेरे को ही बाण मार देंगे, बाणों की सैया पे लेट जाऊंगा मैं। भगवान बोले अभी तो तूने कहा कि करिष्ये वचनम तब, आप जो कहोगे सो करूंगा, आप करो। तो इसका मतलब क्या है कि ठाकुर जी का ये स्वभाव है कि वो अच्छा एक और बात, अगर आप राम रूप के भजन आश्रित हो तो तो सहज है कि वो सरल सरल सब करते जाएंगे, लेकिन आप अगर श्री कृष्णोपासी हो तो निश्चित है कि आपकी पग पग पे परीक्षा है, क्योंकि ठाकुर जी खेलते हैं। तो मेरे साथ ऐसा होता है, चार पांच बार पर्ची मैं अब तक उछाल चुका हूँ, उछाली तो बहुत बार है, लेकिन चार पांच बार ऐसा हुआ है खाली वाली ही आती है। सोचने दो, मुझे ऐसा लगता है कि ठाकुर जी खेल रहे हैं। बोले इतना आसानी से कैसे उत्तर दे दूंगा, अभी तो तुमको थोड़ा नचाना है हमको।
ये बात सुनने के बाद कई लोग पर्चियां बनाएंगे वो अपने घर में।
हाँ निश्चित।
<laughs>
और नहीं ये बात आपसे, अच्छा एक बात और मान लीजिएगा, यदि आपको एक करोड़ रुपए का मुनाफा हो रहा है, आपने ठाकुर जी से पूछा और ठाकुर जी ने ना बोल दिया, उसके बाद इतना विश्वास कर लेना कि चले मत जाना उस।
जी। हम्म। तब तो वो धर्म संकट जैसा हो जाएगा कि मन में तो है कि चलो मान लेते कि इससे शादी करूं कि ना करूं, और मन है बहुत सात आठ साल से साथ में, और ठाकुर जी मना कर दें,
हाँ। हम्म। तो फिर उसमें वही बात है कि ठाकुर जी की आज्ञा को अध्यादेश मानो, आप उस पर फिर या तो पूछो ही मत,
तो ऐसा भी मन करे एक बार और उछाल लेता हूँ क्या तो।
फिर उसमें फिर तीन बार करो, फिर वोटिंग होनी चाहिए ना।
<laughs> अच्छा,
एक बार तो ठाकुर जी की मान ली, दूसरी बार फिर उछाला, दूसरी बार भी अगर ठाकुर जी की नहीं आई, मेरी आ गई, तो अभी तीसरा और बचा फाइनल, तीसरी बार और बचा। अगर तीसरी बार में ठाकुर जी जीत गए तो समझ जाना कि बस ठाकुर जी संकेत कह रहे हैं बाद में मत रोना बेटा, हम पहले ही कह रहे हैं मत करो।
कभी ऐसा हुआ है?
खूब <laughs> हमारे एक पंडित जी हैं, उनका ब्याह होना था, अब हो रहा है अभी दिसंबर में, तो उनका क्या हुआ कि सब फाइनलाइज हो गया, तब आए मेरे पास, महाराज जी मेरा ब्याह हो रहा है। मैंने कहा अच्छा तो फाइनल हो गया? बोले हाँ फाइनल हो गया, लेकिन मेरे को ना थोड़ी दुविधा लग रही है महाराज जी, एक बार आप लाल जी से वो पर्ची उछाल के पूछो। मैंने देख लियो बेटा, घर में तो सब फाइनल हो गया, मैं ठाकुर जी ने मना कर दी तो बोले मैं करूँगा ही नहीं, लेकिन मुझे पता है ठाकुर जी हाँ बोलेंगे। मैं ठीक है चलो, गए तो ब्याह करूं ब्याह ना करूं, ब्याह जैसी तेरी इच्छा। और चौथी पर्ची मैंने रखी नहीं, मैंने मुझे पता है खाली वाली आएगी, वो रखी नहीं, तीन ही रखी।
जैसी उछाली तो आ गया नहीं करो। अब वो सर पटक के बोले मेरे पिता माता सबकी बात हो गई, वहाँ तो सब डिसाइड हो गया। मैं ठाकुर जी तो मना कर रहे हैं भाई। बोले महाराज जी एक बार और उछाल दो। मैंने नहीं अब तो तीन बार उछलेगी, वोटिंग होगी किसकी ज़्यादा किसी को। दूसरी बार उछाली तो आगे करो। मैंने अब तीसरी वाली में यूं नहीं कहने जैसी तेरी इच्छा।
<laughs> कंफ्यूज हो जाए आदमी।
हाँ, अब तीसरा जैसी उछाला तो आ गया करो। वो ठाकुर जी पहली बार तो खेल रहे थे, अच्छा हुआ हमने दो बार और खेली, ठाकुर जी कह रहे करो। और उनका ब्याह है सात दिसंबर को। <laughs>
पर्ची वाले बाबा कहेंगे अब से लोग आपको।
नहीं हम तो नहीं है भैया, लेकिन हाँ ये है कि लाल जी के आगे अगर ये प्रश्नोत्तर करो, ठाकुर जी कोई उत्तर दे दें तो उस पर फिर संशय मत करना, चाहे उसमें घाटा हो रहा हो उस काम को कर लेना, ठाकुर जी रक्षा करेंगे।
<laughs>
अच्छा एक बात और है, <clears throat> अगर आप ठाकुर जी की आज्ञा मानोगे तो ठाकुर जी का दायित्व बनता है कि उसमें तुम्हारी रक्षा हो। और जरूरी नहीं है भैया जैसा हम सोचें उससे सब अच्छा ही अच्छा हो तो ही सब ठीक रहेगा, नहीं। कई बार ठाकुर जी जानबूझ के ऐसा करवाते हैं कि तुम्हारे साथ गलत हो ताकि तुम्हारा वो रिक्रिएशन आगे चल करके उसी से ही संभव हो पाएगा। कथा आती है गोस्वामी तुलसीदास जी ब्याह नहीं कर रहे थे, लेकिन कथा इतनी अच्छी करते थे कि एक ब्राह्मण उन पर रीझ गया अपनी बेटी के लिए कि मेरी बेटी तो इनसे ही ब्याहेगी।
हम्म हम्म।
गोस्वामी जी बोले भैया हाथ जोड़वा लो, हम ब्याह नहीं करेंगे। तो महादेव प्रकट हो गए, साक्षात देवाधिदेव महादेव प्रकट हो गए। प्रकट होकर के बोले, बोले तुमको ये ब्याह करना पड़ेगा, अगर तुमने ये ब्याह नहीं किया तो राम जी तुमको नहीं मिल पाएंगे। तो राम जी मिलेंगे इसलिए तुलसीदास जी बोले भाई फिर तो महादेव आज्ञा कर रहे हैं, मतलब इससे अच्छी पत्नी तो नहीं मिलेगी। लेकिन क्या हुआ, गोस्वामी जी का ब्याह हुआ, कुछ वर्षों बाद ही अ, उनकी पत्नी के मोह में इतने आसक्त हो गए कि पत्नी ने ही उनको डांट दिया। कथा पूरी लंबी आती है। पत्नी ने ही जब दुत्कार दिया तुलसीदास जी को, तब तुलसीदास जी बोले इतना प्रेम मैंने राम जी से किया होता तो राज राम जी मिल जाते। तब घर बार छोड़ छाड़ करके तुलसीदास जी चित्रकूट गए, वहां जाकर रामचरितमानस लिखे, हनुमान जी मिले, हनुमान जी ने राम जी से मिलाया। पूरी कथा जब मैं पढ़ रहा था तब मैंने सोचा अगर तुलसीदास जी ने ब्याह नहीं किया होता और पत्नी उनके दुत्कारने वाली नहीं आती तो कभी राम जी नहीं मिलते। इसका मतलब क्या है, कई बार लाइफ में ऐसे लोग आते हैं जो आपके साथ में अनिष्ट करें तो निश्चित है कि उस अनिष्टता का फल कुछ अच्छा ही होगा। तो आप कभी ठाकुर जी को कोसो मत कि आपने ऐसा क्यों कर दिया, आपने ऐसे व्यक्ति से क्यों मिलवाया। निश्चित ही अभी नहीं, कुछ वर्ष बाद आपको पता चलेगा अच्छा हुआ वो दूषित व्यक्ति मेरे जीवन में आया, नहीं तो आज जो मैं हूं वो नहीं बन पाता। तो इसलिए भैया ठाकुर जी विश्वास करना, अगर पर्ची में ना आ जाए, करोड़ों का मुनाफा हो रहा है तो छोड़ दो, ठाकुर जी की बात मानो, कुछ अच्छा ही मिलेगा आगे।
विश्वास और ये फेथ जो है बहुत बड़ी चीज़ है।
बहुत बढ़िया, विश्वासो फलदायक।
स्टीव जॉब्स जो एप्पल के फाउंडर रहे हैं, आ, उन्होंने अपनी एक बहुत फेमस स्पीच है उसमें बोला था कि मैं, मुझे अपनी कंपनी से निकाल दिया गया, कई बार मैं फेल हुआ लाइफ में, और आज जाके जब मैंने एप्पल बनाया, उसको इतना फेमस किया, तो मुझे बड़ी वो मिलती है। लेकिन जब मैं पीछे मुड़ के देखता हूँ तो एवरी डॉट कनेक्टेड, हर एक डॉट कनेक्टेड है, इस वजह से आज मैं यहाँ पर हूँ। तो वही बात आपने भी कही, और इसी को हम लोग नॉर्मल भाषा में कहते हैं कि जो होता है अच्छे के लिए होता है।
अच्छे के लिए।
ये भाव बहुत बड़ा है, आज आपको नहीं समझ में आएगा, दो साल बाद, चार साल बाद ज़रूर समझ में आएगा।
अभी आप एक ज्योतिष शास्त्र में भी आप हैं, आपके पास अधिकतर लोग आते होंगे कि मेरा इससे ब्याह हो कि नहीं, क्या आप क्या बताते हैं? बोले हाँ भाई अच्छा है, सब अच्छा होगा, ब्याह कर लो। लेकिन अभी आप अगर देखें जितनों के ब्याह हो गए, निश्चित ही सबके घर में कलेश कुछ ना कुछ चलते ही रहते हैं।
हम्म।
तो इसका मतलब जरूरी नहीं कि ब्याह जिससे आप करो वो अच्छी आए, आपकी सुनने वाली आए, आपकी मानने वाली आए तो ही आपका बढ़िया। कई बार कुंडलियां इसलिए भी अच्छी मिलती हैं कि नहीं बेटा तुम्हारी डांट फटकार दुत्कार पड़ेगी तभी तुम अच्छे बनोगे, इसलिए भी शायद कुंडलियां अच्छे से मिलती होंगी कि तुम्हारे लिए वही ठीक है, तुमको डांट, तुम लात के भूतों बातों से नहीं मानोगे, इसलिए तुम्हारी कुंडली। कई लोग कहते हैं मेरे से, महाराज जी हमें ज्योतिषियों ने तो बताई थी बहुत अच्छी कुंडली, लेकिन ये तो लड़ती रहती पूरे दिन मुझसे। मैंने कहा नहीं भैया, इसीलिए अच्छी है क्योंकि तुम्हारे जीवन में शायद लड़ाई से ही और ये सब इनकी डांट फटकार से ही शायद तुम्हारा अच्छा क्रिएशन हो गया। तो ये सब बात है, पर हमारा मूल बात ये है कि भाई ठाकुर जी के आगे जो प्रस्तुत हो गया उस पर पूर्ण विश्वास।
तो महाराज जी आपने शादी वादी की इतनी बातें कर ली हैं, आपकी तो शादी अभी हुई नहीं है।
नहीं जी।
अ, बहुत लोग मुझसे पूछते हैं कि मतलब कैसी हो लड़की, मतलब हम क्या गुण देखें उसके अंदर ताकि हमारा जीवन अच्छा चले। तो एक स्त्री के अंदर क्या गुण होने चाहिए?
अभी मैं क्या बताऊं, पिछले पॉडकास्ट में मैंने आपको एक बात बताई थी, कहाँ आदमी यही सोच रहा है कि मैं पीता हूँ तो वो भी पीने वाली होनी चाहिए तो बढ़िया पटेगी हमारी।
हम्म।
सबके अपने अपने भाव। आप जैसे हम वैष्णव हैं, हम भक्त हैं, तो हमारे हमको तो एक ही चीज़ दिखती भाई वो भी भक्त हो। लेकिन मेरे को ऐसा लगता है कि यदि ठाकुर जी की भक्ति का गुण यदि कन्या में है तो माँ की भी सेवा करेगी, पिता की भी सेवा करेगी, आपको भी संभाल लेगी, आपके पूरे परिवार को।
हम्म।
स्त्री के ऊपर ना बहुत बड़ा दायित्व होता है। जन्म लेने के बाद पिता का दायित्व, विवाह के बाद पति का दायित्व, जन्म देने के बाद एक पुत्र का दायित्व। तीन तीन क्या कहते हैं कांस्टेंट जीवन जीने वाले लोगों का कल्याण उद्धार एक स्त्री के हाथ में होता है। बहुत बड़ा दायित्व है। पुरुष के ऊपर इतना बड़ा दायित्व नहीं है। पुरुष को तो केवल अपना देखना, अपना परिवार देखना है, पर कन्या को तो तीन परिवार साधने हैं, पिता का, पति का और फिर एक और परिवार जो उसने जन्म दिया पुत्र का। तो उसके ऊपर तो बहुत बड़ा दायित्व होता है। अगर इन दायित्वों में उसके अंदर कृष्ण भक्ति है, हृदय में थोड़ा भाव है, मुझे ऐसा लगता है तीनों दायित्वों को बहुत सहजता से वो संभाल लेगी।
तो अगर कोई आपका जो प्रश्न था कि क्या देखें गुण, कृष्ण भक्ति का अगर गुण है ना, आंख बंद कर लेना, फिर मत देखना कि रूप कैसा है, रंग कैसा है, परिवार कैसा है, कर लेना बस।
हमारे हिंदू जैसे ज्योतिष में भी कहा जाता है ना कि एक मान्यता है कि कुंडली में जो लिखा है वो होगा और उसे बदल सिर्फ एक ही एक ही व्यक्ति सकता है या एक ही चीज़ सकती है, वो श्री कृष्ण है। अगर आप श्री कृष्ण की भक्ति करते हैं, श्री कृष्ण आपके साथ है, तो कुंडली राहु केतु शनि ये कुछ मैटर नहीं करते। और यही सारे संत भी कहते हैं, इसीलिए वो कहते हैं कि मत मानो कुंडली को, श्री कृष्ण की भक्ति करो या भक्ति करो। इसी से एक सवाल मेरा और मन में आ रहा है कि हमारे हिंदू धर्म में बहुत देवी देवता है, हमने हर एक चीज़ को देवी देवता बना दिया, इसके पीछे क्या सोच रही होगी हमारे ऋषियों की कि हर एक चीज़ में तुम देवता को देख रहे हो, देवी को देख रहे हो।
इसमें प्रधानता की बात है कि आप सबको प्रधानता दो, बनाया तो सब ठाकुर जी नहीं है। हमारे यहाँ पर लोग कहते हैं कि ये मूर्ति को पूजने वाले, ना, हमारे यहाँ मूर्ति पूजा विशेष नहीं, हमारे यहाँ सबकी पूजा विशेष है। सर्वम खलु इदम ब्रह्म, हमारे यहाँ ब्रह्म केवल मंदिर में नहीं, सब में है। अभी क्या हो गया, हम मंदिर में गलत नहीं करते, मंदिर में गलत नहीं खाते, मंदिर में गलत नहीं पीते, क्यों? भगवान बैठे हैं, भैया ये मंदिर है। पर हमारे शास्त्रों को अगर देखो तो पूरा विश्व ही मंदिर बताया गया है। आप वृक्ष के नीचे बैठे हो वो भी मंदिर है, पृथ्वी भी मंदिर है, ये भी माता जी हैं, जल भी वरुण देवता हैं, अन्न भी देवता हैं, ये भी मतलब हमारे यहाँ सब जगह सतर्क रहने को कहा। जो सतर्कता आप मंदिर में करते हो वो सतर्कता पूरी लाइफ में कर रखो, क्योंकि आप 24 घंटे घिरे हुए मंदिरों से ही हो, ठाकुर जियों से ही हो। तो एक भाव तो ये है कि आपके चारों तरफ एनवायरनमेंट में सब ठाकुर जी हैं भैया, सब जगह सतर्क रहो। केवल मंदिर में क्यों सुधर जाते हो, बाहर क्यों बिगड़ जाते हो? बाहर आपको क्या लगता है ये केवल वृक्ष है, ये केवल हवा है, वायु है, आकाश है, पृथ्वी है, यहाँ कुछ भी करोगे? नहीं, यही तो साक्षात ठाकुर जी हैं। मंदिर में तो फिर भी पत्थर के रूप में है, यहाँ तो सबकी सब चीज के रूप में ठाकुर जी विराज रहे हैं। तो इसलिए हमारे ऋषियों ने, संत जनों ने शायद सब जगह ठाकुर जी का निवास बताया, ताकि सब जगह व्यक्ति सतर्क रहे और इस विश्वास में रहे कि यहाँ सब जगह हैं।
वृंदावन में गोवर्धन है, गोवर्धन को भी हम पूजते हैं। गोवर्धन में भगवान श्री कृष्ण के पाँव के हाथों के चिन्ह मिलते हैं, ये सच बात है?
बिल्कुल, वहाँ पर कुछ शिलाएं हैं जिन पर ठाकुर जी के चरण चिन्ह हैं। ब्रज में कई जगह हैं जहाँ ठाकुर जी के कुछ चिन्ह प्राप्त होते हैं, और श्री गोवर्धन नाथ जी में विशेष रूप से वो चिन्ह अंकित हैं आज भी। तो वैसे तो एक प्रकार से वृंदावन की रज पूरी ठाकुर जी के चरण चिन्हों से अंकित है, इसलिए वहाँ की रज को माथे से लगाते हैं, क्यों? एक एक कण में ठाकुर जी का अंग विद्या।
गोवर्धन की परिक्रमा का क्या महत्व है?
21 किलोमीटर की परिक्रमा है। श्री गोवर्धन नाथ जी जो हैं वो स्वयं कृष्ण ही हैं, उन्हीं का ही रूप है। तो ये ब्रजवासी जो थे ये पहले इंद्र की पूजा करते थे। क्यों? क्योंकि सब किसान थे। तो बोले ओलावृष्टि, अतिवृष्टि, अनावृष्टि, इन सब से इंद्र जो है रक्षा करेंगे, इसलिए इंद्र की पूजा करो।
लेकिन जब भगवान को ये बात पता चली, भगवान बोले तो फिर इंद्र की अकेले की क्यों कर रहे हो? खेती बाड़ी में तो सूर्य की भी आवश्यकता उसकी भी करो, खेती बाड़ी में वायु की भी आवश्यकता उसकी भी करो, वरुण देवता की भी करो, सबकी करो। ऐसे करोगे तैतीस कोटि देवता सबकी करो, अकेले इंद्र की क्यों कर रहे हैं? तब ब्रजवासी बोले तो लाला कहा करें? बोले जड़ में पानी डालो, वृक्ष अपने आप हरा भरा हो जाएगा, पत्तों में क्यों पानी डाल रहे हो? बोले कौन है जड़? बोले इन सब के जड़ हैं श्रीमन नारायण, साक्षात विष्णु। और वही विष्णु वही नारायण हमारे ब्रजमंडल में गोवर्धन के रूप में विराजमान है, उनकी पूजा करो। तब सब लोगों ने जाकर के गिरिराज जी की पूजा की और गोवर्धन नाथ जी की इक्कीस किलोमीटर की परिक्रमा की। तब से विधान है कि वहाँ परिक्रमा करते हैं। परिक्रमा का दूसरा विधान ये है कि जब आप अपने शरीर को अव्यवस्थित स्थिति में भक्ति मार्ग पर लेके जाते हो, व्यवस्थित क्या है? सोफा पर बैठे हैं। अव्यवस्थित क्या है? नीचे जमीन पर बैठे हैं। व्यवस्थित क्या है? गाड़ी गाड़ी में घूम रहे हैं। अव्यवस्थित क्या है? पैदल चल रहे हैं। तो अव्यवस्थित होना एक प्रकार का तप माना जाता है। तो आप गिरिराज जी की इक्कीस किलोमीटर परिक्रमा कर रहे हो, तप कर रहे हो शरीर से, तो निश्चित है आपके दूषित भाव जो हैं वो उस तप से नष्ट होंगे, इसलिए परिक्रमा।
आपने इतनी श्री कृष्ण की बातें कर दी ना, दिल बड़ा खुश हो रहा है।
<laughs>
कोई भजन हो जाए आपके श्रीमुख से।
वाह, हमारे यहाँ एक भजन तो बहुत सारे हैं, पर एक बड़ा प्रिय है। हो ब्रज के नंद लाला, राधा जी के सांवरिया, सब दुख दूर हुए जब तेरा नाम लिया। हो ब्रज के नंद लाला, राधा जी के सांवरिया, सब दुख दूर हुए जब तेरा नाम लिया।
मैं बहुत भाग्यशाली हूँ, जिस कथा के लिए लोग भीड़ों में लगाते हैं, भीड़ में आते हैं, वो मुझे मेरे पॉडकास्ट पे हमारे लोगों को सुनने को मिलती है। ये भाग्य से, इसलिए बहुत बड़ा भाग्य है ये।
जय हो। <laughs> भाग्योदयन बहुजन्म समर, नारद जी कहते हैं भागवत में कि आप यदि एक क्षण भी सत्संग कर रहे हो, भगवत स्मरण की कोई वार्ता कर रहे हो, तो ये आपके कौन से कर्म का फल है कि आप ये भगवत वार्ता कर रहे हो?
और
तो वो कहते हैं भाग्योदयन बहुजन्म, आपके एक नहीं ना जाने कितने पूर्व के जन्म, वो सतयुग त्रेता में भी जो आपके पूर्व जन्म हुए होंगे, उन सब के कर्मफल एक साथ एकजुट हुए, तब जाकर के ये संवाद हो पा रहा है।
मुझे ऐसे पॉडकास्ट सच में बहुत अच्छे लगते हैं इंद्रेश जी, जिसमें कोई स्पिरिचुअल लीडर कथावाचक आते हैं और अपने अनुभवों को बताते हैं। एक मन में प्रश्न है, बहुत जगह सुना भी है कि श्री कृष्ण तो चले गए हैं, द्वापर युग में चले गए थे, उनका हृदय अभी भी जीवित है और वो जगन्नाथ जी में रखा हुआ है। इसके क्या ये सच्चाई है?
आ, थोड़ा सी कड़वी लगे अगर मेरी बात तो ये बिल्कुल गलत बात है।
हम्म हम्म।
आप श्री कृष्ण को पंचभूत रूप नहीं मान सकते कि उनका हृदय उनसे अलग हो जाएगा, वे चले गए। किसी की मैंने ये बात सुनी थी कि भगवान श्री कृष्ण जो हैं उनको चिता पर रख दिया गया उनके जाने के बाद आदि आदि। गीता में भगवान कहते हैं, मुझे श्लोक याद नहीं है पर कभी मिलेगा तो मैं आपको मैसेज करूंगा। भगवान कहते हैं अर्जुन जो मुझको पंचभूत वाला मानते हैं, पृथ्वी जल तेज वायु आकाश से शरीर बना है और एक सामान्य व्यक्ति की तरह मेरा चलना फिरना जन्म जन्म मरण आदि होता है, ऐसी जो लोग विचारधारा रखते हैं वो तो अपवित्र हैं ही, उनको देखने वाले को भी कपड़े सहित गंगा जी में कूद जाना चाहिए, वो भी इतना पवित्र हो जाता है। तो ठाकुर जी कोई पंचभूत के नहीं है। ये बात बिल्कुल गलत है कि हम ऐसा कहते हैं कि उनका हृदय यहीं रह गया। एक जगह तो कथा में बता रहे थे कि उनका शरीर जला दिया, हृदय समुद्र में बहता बहता Jagannath Puri पहुंच गया, वहां लोगों ने ले जा करके जगन्नाथ जी के हृदय में। ये बिल्कुल गलत बात है। मैं आप सबसे प्रार्थना करूंगा, ऐसी बात नहीं। जगन्नाथ जी के हृदय में जीवित शालिग्राम हैं, ये बात बिल्कुल सत्य है। नील माधव नाम के ठाकुर जी थे पहले, एक राजा उनके दर्शन करने के लिए गए, वही उनकी सेवा करते थे, परंतु एक बार किसी अन्य को पता चला कि राजा पीछे पीछे जाते हैं, वहाँ दर्शन करते हैं, वहाँ कोई ठाकुर जी हैं। अब ठाकुर जी ने अधिकार केवल राजा को दे रखा था अपने दर्शन का, परंतु कोई और पीछा करता करता वहाँ जब गया तो भगवान अंतर्ध्यान हो गए। और अंतर्ध्यान जब हुए तब सबने प्रार्थना की, भगवान आप पुनश्च प्रकट हो जाओ। तब भगवान एक ज्योति के रूप में वहाँ विराजमान हो गए। पूर्ण कथा मुझे और अच्छे से स्मृति में नहीं, पर यही है, तब जीवित शालिग्राम थे, उनके लिए भगवान ने आज्ञा की कि अब तुम लकड़ी के सुंदर विग्रह बनाओ, उनके हृदय में मुझे स्थापित करो और इस प्रकार मेरी सेवा करो। फिर उन्होंने एक काल बताया, ये काल जब दो महीने एक साथ आया करेंगे, कभी सोलह वर्ष में, कभी अठारह वर्ष में, कभी बत्तीस वर्ष में, तब मेरा नवकलेवर होगा, नया रूप मेरा बना करके उसमें ही जीवित शालिग्राम पधरा दिया करना। इस प्रकार वो लीला होती। अब उस पर लोगों ने ये बना दिया कि भगवान का हृदय बहता बहता द्वारिका से Jagannath Puri आ गया भगवान। ये गलत बात है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं।
तो जगन्नाथ जी की जो मूर्तियां हैं ये अधूरी क्यों हैं?
ये कथा इसकी दूसरी बताई जाती है, दो कथाएं हैं इसके पीछे भी। एक कथा तो ये है कि भगवान का जब विग्रह बन रहा था, तो भगवान ने राजा को आज्ञा की थी कि जब तक मेरा विग्रह बने तब तक आप भीतर मत आइएगा, कक्ष के अंदर जो विग्रह बना रहे हैं उनको बनाने दीजिएगा। बोले हमें कैसे पता चलेगा कि भीतर सब सही है? बोले छेनी हथौड़ी की और अंदर खटपट खटपट आवाज़ आती रहेगी तो आपको लगेगा कि हाँ चल रहा है। भीतर बैठे हुए जो ठाकुर जी का स्वरूप बना रहे थे, वो बनाते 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 इतने भावावेश में चले गए कि वो कुछ भी आवाज़ करना उन्होंने बंद कर दिया। तो रानी राजा थोड़े भयभीत हो गए, उन्होंने तुरंत द्वार खोल दिए तो अधूरे ठाकुर जी रह गए। बोले अब ऐसी मेरी सेवा करो।
तब सबने जिज्ञासा प्रकट की कि भगवान ऐसे अधूरे ही सेवा। तो भगवान ने एक कथा का भी भाव बता दिया, बोले कि ये अधूरा नहीं है, इसके पीछे भी एक कथा है। वो अधूरे नहीं है, वो प्रेम विगलित है, पिघले हुए स्वरूप हैं ठाकुर जी के। प्रेम की दस अवस्थाएं होती हैं, उसमें दसवीं अवस्था क्या होती है, अपने प्रेमी के स्मरण में हमारा शरीर पिघलने लग जाता है। हम जीवात्माओं में ये प्रेम की अवस्था आ ही नहीं सकती, पहली ही नहीं है, दसवीं कहाँ से आएगी, तो हम तो <laughs> दूसरी चीज में है ना। तो दस अवस्था होने पर शरीर पिघलने लग जाता है। भगवान द्वारिका में जब विराजते थे तो भगवान की जो पटरानियां थीं सोलह हजार एक सौ आठ, उन सबको बड़ी अंदर अभिलाषा रहती थी कि ब्रज की कैसी लीला थी हमें कोई बताए। तो यशोदा मैया तो ब्रज में ही थी, लेकिन रोहिणी मैया जो बलराम जी की मैया थी वो साथ थी द्वारिका में। तो अधिकतर सब रोहिणी मैया के पास ही जाती थी कि मैया आप, आपने तो ब्रज की सारी लीलाएं देखी हैं, ठाकुर जी कैसे माखन चुराते थे, क्या कर, हमें सुनाओ ना। तो बार बार बहाना ढूंढ के चली जाती। बोले क्यों? बोले ब्रज की बात करोगे तो सब रोने लग जाओगे, और कृष्ण और बलराम ने अगर सुन ली तो बेचारे तीन चार दिन तक भोजन ही नहीं करेंगे, ब्रज की इतनी याद आती है। तब एक दिन सबने हट कर लिया, बोले कब सुनेंगे अब हम, आप तो ऐसे बहाने ढूंढती रहती हो। तो सुभद्रा जी बोली, भगवान की बहन, कि आप लोग एक काम करो, आप लोग चर्चा करो, मैं द्वार पे बैठ जाती हूँ, मैं देखती रहूंगी, कृष्ण बलराम अगर आ रहे होंगे तो मैं अंदर इशारा कर दूंगी कि चर्चा बंद करो, कन्हैया आ गए। वो ठीक है। अंदर बैठे रोहिणी जी बीच में बैठी थी, चारों तरफ भगवान की पत्नियां बैठ करके भगवान की बाल लीला सुन रही थी, कैसे ठाकुर जी माखन चुराते, कैसे यशोदा मैया के संग लीला करते, कैसे भगवान ने कालिया नाग का मर्दन किया, आदि आदि सब लीला। लीला सुनाते सुनाते जैसे ही ब्रज से जाने की कथा आई, रोहिणी मैया के नेत्र बंद हो गए, नेत्रों से आंसू और समस्त कृष्ण पटरानियां भी भाव विभोर। तभी वो स्वर बाहर बैठी सुभद्रा को सुनाई दिया और सुभद्रा भी उसमें ही निमग्न हो गई, भूल गई कि मुझे रखवाली करनी है द्वार की, कि कृष्ण बलराम अंदर ना चले जाए। तभी सामने से कृष्ण बलराम आ गए। उन्होंने देखा कि अंदर कक्ष में से छोटी छोटी जल की धाराएं आ रही हैं, वो अश्रु थे सोलह हजार एक सौ आठ राजकुमारी और रोहिणी मैया के। और बाहर बैठी सुभद्रा जो है उसका शरीर कांप रहा है और मुख से कृष्ण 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 शब्द निकल रहा है। सबको ब्रज की याद आने लगी, ब्रज के बाल कृष्ण की याद आने लगी। तभी कान लगा करके कृष्ण बलराम दोनों जब बैठे तो यशोदा मैया और कृष्ण का वो मधुर संवाद जैसे ही सुना, वे भी वहीं बैठ गए, नेत्रों से आंसू गिरने लगे। ठाकुर जी भाव विह्वल हो गए और इतने भाव में चले गए कि नेत्र तो बंद हुए, ठाकुर जी के हाथ पिघलने लगे, मुख पिघलने लगा, अंग प्रत्यंग पिघलने लगा, भगवान की भुजाएं खड़ी हो गईं और भुजाएं खड़ी होकर के मानो बार बार चित्त को कभी सहला में फिर भुजा खड़ी करें, मानो ठाकुर जी कह रहे हो किसी ब्रजवासी को लाओ, मेरे हृदय से लगा दो, मुझसे सहन नहीं हो रहा ये वेदना।
तब भगवान कृष्ण, बलराम और सुभद्रा का ये भुजा फैला करके ब्रजवासियों को बुलाने का स्वरूप ही श्री जगन्नाथ जी।
ये पॉडकास्ट श्री कृष्णमय हो गया और श्री कृष्ण की जन्माष्टमी आती है, हम मनाते हैं, हम सभी लोग मनाते हैं। कोई ऐसा विधि बताना चाहें या कोई एक तरीका बताना चाहें हमारी ऑडियंस को आप, क्या आप जन्माष्टमी को इस तरह से मनाया करें या ये गलतियां ना करा करें?
सबसे बड़ी बात यह है, भक्ति में जब आप संबंध बना लेते हैं ना ठाकुर जी से, तो अपराध मुक्त हो जाते हो। जब तक आप भगवान को भगवान मानते हो तब तक आप अपराध बनाते रहते हो, पर जैसे ही आपका संबंध स्थापित हो जाता है तो अपराध मुक्त हो जाते हो। अब तो वो संबंध ही है। तो ठाकुर जी के प्रति सबसे बड़ी बात कि अच्छा, एक और बात, आप उनको तो लाला मानते हो लेकिन अपने आप को क्या मान रहे हो? आप खुद को भी यशोदा मानो, खुद को भी बलराम मानो, खुद को भी रोहिणी मानो, खुद को भी नंद बाबा मानो। तो उसी भाव से ही सेवा करो कि मैं नंद बाबा हूँ, ये मेरो लाला है, मैं यशोदा हूँ, ये मेरो लाला है। तो अपराध बनेगा ही नहीं, आप सब सहज ही करते चले जाओ। तो बस इसीलिए ये जन्माष्टमी आदि ऐसे करनी चाहिए। और विशेष रूप से क्या ना करें उसमें यह है कि उस दिन व्रत करो, निश्चित व्रत करना चाहिए उस दिन ठाकुर जी की, मतलब अच्छा व्रत के भी बड़े कारण हैं। व्रत और ये जो फास्टिंग होती है इसके बहुत कारण, पर मेरा मुझे क्या लगता है कि जन्माष्टमी को व्रत व्रत क्यों करना चाहिए? बोले कि हम सुबह से इतने व्यस्त थे कि हमको भोजन करने का भी समय नहीं मिला, हम लाल जी की व्यवस्था में इतने निमग्न हो गए। प्रेम का एक स्वरूप होता है ना, हम जब अपने प्रेमी के आगमन की एक्साइटमेंट में रहते हैं, पानी पीना भूल गए, दवाई खाना भूल गए, भोजन करना भूल गए, तो उससे पता चलता है कि आपका प्रेम किस स्तर का है। तो जन्माष्टमी के दिन आप भोजन नहीं कर रहे हो, बोले क्यों? इतने एक्साइटेड थे, इतने व्यस्त थे लाल जी की व्यवस्था में कि हम भोजन ही करना भूल गए। तो एक तो व्रत का नियम ये, दूसरा व्रत का कारण ये कि हम जिसके प्रेम, हमारी जो आयु है ना वो भोजन पर निर्भर होती है। हम जितना भोजन करते हैं उतनी आयु कम होती है। तो जन्माष्टमी वाले दिन जब आप अन्न नहीं खाते हो तो मतलब आपकी एक दिन की आयु बढ़ गई, परंतु रात में आपने कृष्ण जन्माष्टमी के बाद पंजीरी भोग खा लिया तो व्रत टूट गया। तो इसका मतलब आपने क्या किया, आप ठाकुर जी को कुछ भी अर्पित करते हो, आप पेड़े अर्पित कर रहे हो, दूध अर्पित कर रहे हो, भोग अर्पित कर रहे हो, आपने जन्माष्टमी के दिन व्रत करके अपनी एक दिन की आयु भगवान को दे दी। भगवान को आयु नहीं चाहिए, पर आपने कहा नाथ मेरी वो एक दिन की जो आयु है ना, मैं आपके चरणों में निवेदित करता हूं कि आपके स्मरण ध्यान में ही वो व्यतीत हो, इसलिए व्रत। तो व्रत जरूर करना चाहिए जन्माष्टमी को।
धन्यवाद इंद्रेश जी। और मैं अपनी ऑडियंस से कहना चाहूँगा, अगर आप अभी तक यहाँ तक वीडियो में पहुँच गए हैं तो बड़े भाग्यशाली हैं आप, क्या आपने एक श्री कृष्ण की कथा सुन ली पूरा, तो आपको भी वो कथा का जो भी है आशीर्वाद है, पुण्य है वो ज़रूर मिलेगा।
जी, तो एक अभी आपने इतने प्रश्न किए, पर एक प्रश्न मेरे मन में भी था, और प्रश्न नहीं है, एक भाव है, कहना चाहता हूँ। जैसे अभी एक मैं आपकी बुक भी देख रहा हूँ सामने, ये न्यूमरोलॉजी के डिकोड आपने इसमें किया जो भी लॉन्च होगी। मेरा जो जन्म तिथि संख्या है वो सात है, उसके प्रति भी आपके मुझे सब ऑफिशियली एक रिपोर्ट मुझे मिली जिसमें सब एक अंक के ऊपर आपने सब कुछ संभावनाएं व्यक्त की कि ये ये संभव हो सकता है कि ऐसा है। मेरे को एक संभावना जाननी है कि सात नंबर वाले जो होते हैं उनके हृदय में वैसे तो आध्यात्मिक स्तर तो होता ही, पर मेरे को एक संभावना ऐसी है कि भगवत प्राप्ति संभव है कि नहीं सात अंक वाले को, ये आप एक बार मुझे बताएं।
तो हमारे यहाँ इंद्रेश जी जो भी गेस्ट आते हैं तो हम उनको अपनी तरफ से एक फॉर्चून रिपोर्ट बनाकर देते हैं और उसमें आपकी जन्म तारीख की हर एक संभावना को हमने लिखा है, जितना भी मेरा अनुभव रहा है। दो साल लगे इसको बनाने में और मेरे जो स्टूडेंट्स हैं उनके साथ। और जैसे आपने कहा कि आपका जो मूलांक है वो सात है और भगवत कृपा तो हर कोई मूलांक वाला प्राप्त कर सकता है, लेकिन सात वालों को जन्मजात रुचि होती है कि ये श्री कृष्ण कौन है, ये राधा कौन है, ये राधा की शादी श्री कृष्ण से क्यों नहीं हुई, रुक्मणी से क्यों हुई। तो ये जो हाँ, ये जो जिज्ञासा, ये जो क्यूरियोसिटी है, ये हाँ अध्यात्म के प्रति, क्योंकि ये केतु का नंबर है और केतु के पास आंखें होती नहीं है, तो वो वो सारी चीजें देखना चाहता है जो आम जनता नहीं देख रही है, जो आंखों से दिखती वो नहीं देखना है, जो जी।
जिज्ञासा। आध्यात्म के प्रति, अच्छा, नहीं तो बिल्कुल ये मेरे साथ है कि मेरे को हमेशा, मैं अपने गुरुदेव जो मुझे पढ़ाते हैं मैं उनके पीछे ही पड़ा रहता हूँ, ऐसा कैसे हो गया इसके बारे। अच्छा, एक और चीज़ हुई जो मैं अनुभव में बताऊं कि जैसे आ, मैंने जितना पढ़ा उतना मुझे पता है, पर जो मैंने नहीं पढ़ा कई बार मैं वो भी गुरुजी से बोलता हूँ तो गुरुजी बोलते हैं ये कैसे पता तुमको? मैंने कहा मुझे लगा कि ऐसा ऐसा है तो ऐसा भी हुआ होगा। बोले ये बिल्कुल ठीक है, देखो भागवत जी में यहाँ लिखा है। मैंने कहा गुरुजी हमने पढ़ा तो है नहीं, फिर मुझे कैसे पता चला? तो वो अभी मैं कनेक्ट कर पा रहा हूँ कि सात अंक होने की वजह से वो जो आप कह रहे हैं केतु को वो भी देखना चाहता है जो उसको नहीं दिखता।
जी। तो केतु की ये जो भूख है ना, ये तड़प, वो अधूरा है, ये कभी मिटती नहीं है। तो आप अब पूरे जीवन में आप देखेंगे कि आपका ये जो क्यूरियोसिटी है, जिज्ञासा, ये बनी रहेगी। केतु एक चीज़ और देता है, इंट्यूशन।
हम्म।
आपको पता चल जाएगा कि क्या होने वाला है, आभास आ जाएगा मन में या स्वप्न आ जाएगा।
हाँ, होता है।
और मैनिफेस्टेशन, कि आप जब ऐसे झटके से कुछ कह दोगे ना किसी को कि अरे जा तेरा काम बन जाएगा, ठीक है, तो उसका काम बनेगा।
वाह। हाँ।
और आप किसी को बुरा भी कहोगे, वैसे आप नहीं कहते होगे, तो वो भी उसके साथ होगा। तो नंबर सेवन इतना पावरफुल नंबर है, बहुत बड़ी ताकत है इसके साथ। लेकिन अधिकांश लोगों के साथ एक चीज़ ये भी होती है कि बड़ी ताकत के साथ थोड़ी कमजोरी भी आती है, और वो है कन्फ्यूज़न।
हम्म।
कि कुछ फैसले लेने में थोड़ी कंफ्यूजन हो जाएगी, पूछना पड़ेगा भाई मैं ये ठीक कर रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ। तो सात नंबर को इस तरह से देखा जाता है।
हाँ, होता है थोड़ा सा कंफ्यूजन डिसीजन टेकिंग में थोड़ी बनी रहती है, पर जो जो आप बात कह रहे हो मैं अपने आप को रिलेट कर पा रहा हूँ कि मुझे वो अनुभव होता है कि मैं वो देखता हूँ जो आंखों से नहीं दिख पाता, वो दिख जाती है, अनुभव होती है। और विशेष रूप से मेरा मूल सिद्धांत केवल भगवत भगवत भाव है। तो मुझे लाल जी की लीलाएं जो हैं, जब मैं बोलता हूँ, आपने भी मुझसे प्रश्न किए तो मैं सुनी हुई बात नहीं बोल रहा था, आपने मुझसे प्रश्न किया तुरंत वो चित्रण मेरे दिमाग में एक फिल्म चल रही थी, मैं वो सुना रहा था कि ऐसा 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 हो रहा है। तो मेरे को होता है कि मुझे मैनिफेस्टिंग होती है। और ये भी मैंने देखा है कि मैं कुछ कह दूं, जैसे घर में कोई ब्याह हुआ, सबकी रुचि है लेकिन मेरी रुचि नहीं थी, तो मैंने ये भी देखा भगवान ना करे ऐसा हो, पर मैं बोल देता हूँ कि भाई मुझे नहीं लग रहा कि ठीक जाएगा, वो ठीक होता ही नहीं।
मैनिफेस्टेशन की बात करी है तो कुछ है भागवत में मैनिफेस्टेशन के लिए?
मैनिफेस्टेशन ही तो है। आप ये चीज़ देखो कि सबने तप किया, तप क्या है? सब तप क्या कर रहे हैं? कुछ प्राप्ति के लिए। पर अभी क्या हो गया है, कलयुग में लोग ना तप नहीं करते, बस मैनिफेस्टिंग कर लेते हैं कि हमको ये चाहिए और ये चाहिए, ये चाहिए, ये चाहिए, बार बार सोचते रहेंगे, सोचते रहेंगे। पर प्राचीन काल में क्या होता था, जो चाहिए उसके लिए तप करते थे। तो मुझे ऐसा लगता है कि मैनिफेस्टिंग तो काम करेगी, उसके संग हमारी आध्यात्मिक की एक चीज़ जोड़ो, थोड़ा तप कर लो। जैसे कुछ चाहिए तो थोड़ा उसके साथ में नियम कानून और थोड़ा व्रत का पालन कर लो, थोड़ा तप कर लो, थोड़ा भजन कर लो, तो निश्चित है कि वो मिलेगा।
इंद्रेश जी, हमारे पॉडकास्ट में दोबारा आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और हम तीसरी बार भी आपका यहाँ पे अभी मैं इनविटेशन दे दे रहा हूँ क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लगा आपके साथ बैठकर और आपके साथ बात कर कर।
<clears throat> जरूर। जय जय श्री कृष्ण, राधे राधे।
राधे राधे।